नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, लोकसभा के अंदर मोदी सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव पर चर्चा हो रही है और बीजेपी के नेताओं ने विपक्ष को जमकर घेरा है। पूरा विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव लेकर खुद ही फंस चुका है। बीजेपी के तमाम बड़े-बड़े नेता एक-एक करके कांग्रेस पर कटाक्ष कर रहे हैं, जमकर बयानबाजियां अंदर चल रही हैं और वार पलटवार भी किया जा रहा है। बीजेपी की तरफ से nishikant dubey ने rahul gandhi को जमकर ललकारा है और कहा है कि अभी सुप्रीम कोर्ट ने सजा पर स्टे लगाई है, अभी सजा खत्म नहीं की गई है, मतलब केस जारी है तो ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है। और एक और बड़ी बात कि rahul gandhi को आज चर्चा की शुरुआत करनी थी, पर rahul gandhi ने जैसे कि चर्चा की शुरुआत नहीं की, उसको लेकर भी बीजेपी के तमाम बड़े नेताओं ने सवाल पूछा कि आखिर rahul gandhi सामने क्यों नहीं आ रहे हैं। और इस बड़ी खबर पे मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं capital TV के editor in chief doctor manish kumar. क्या कुछ चल रहा है अंदर, जमकर बयानबाजी चल रही है?
वो एक फिल्म हमने देखी थी उरी, जिसमें हाउस द जोश, ये बड़ा फेमस हुआ था। कांग्रेस पार्टी और तमाम ये I dot N dot D dot I dot A, ये गठबंधन का जोश पहले दिन ही बिल्कुल खत्म हो गया। और सबसे बड़ी बात, जितनी घोर बेइज्जती Sonia gandhi और rahul gandhi की हुई है, अब ये लोग सिर पीट रहे होंगे कि क्यों इनकी मती मारी गई कि ये अविश्वास प्रस्ताव लेकर के आ गए। nishikant dubey पहले स्पीकर थे, सीधा हमला जो है वो गांधी परिवार के ऊपर। उन्होंने कहा कि rahul gandhi को बोलना था सबसे पहले, नहीं बोल रहे हैं।
कह रहे लगता है सुबह देर से सो के उठे।
हाँ, अब इसका तो बहुत ही तो बिलो द बेल्ट हिट है कि भाई देर तक सोए रह गए होंगे इसलिए वो बोल नहीं पाए। लेकिन उन्होंने और भी कई सारी बातें कह दी। उन्होंने कहा कि Sonia gandhi की बड़ी इज्जत करता हूं मैं, लेकिन Sonia gandhi कहीं से जानकारी इकट्ठा करके कि हिंदू महिला कैसी दिखती है, उस तरह का एक ऑरा उन्होंने बनाया, राजनीति में आ गई। लेकिन इनका बस दो ही काम है, पहला काम बेटे को सेट करना और दूसरा जीजा को, Damad को भेंट करना। अब, अब आप समझिए, ये लोग मणिपुर के ऊपर डिबेट और डिस्कशन करना चाह रहे थे। शॉर्ट टर्म के लिए ही कर लिया होता तो मामला खत्म हो गया होता। आपने जबरदस्ती अविश्वास प्रस्ताव लाए तो बहुत सारी बातें उठेगी। अब क्या-क्या उठ गया? उन्होंने कहा कि भाई ये नेशनल हेराल्ड में ये लोग चोरी करके बेल के ऊपर बाहर खड़े हैं। इन लोगों ने मामला उठाया न्यूज क्लिक का भी, इन्होंने मसला उठाया कि किस तरीके से अभी तो सिर्फ जो सजा हुई है उसके ऊपर विराम दिया गया है। और सबसे बड़ी चीज, rahul gandhi के ऊपर जिस तरह के कटाक्ष, जिस तरह का अटैक किया जा रहा है, वो मुझे लगता है कि ये बैकफायर कर गया। और कोई बता रहा था कि जब ये अभी ये पूरा डिस्कशन चल रहा है, rahul gandhi Lok Sabha के बाहर चले गए हैं, वो छोड़ के चले गए हैं, नया बंगला मिला है तो शायद वही चले गए होंगे।
नया बंगला मिल गया है उनको।
लेकिन ये सारी चीजें कि अब आप कब बोलेंगे, कल राजस्थान में उनकी मीटिंग भी है, तो वो कल बोलेंगे, आज बोलेंगे, शाम बोलेंगे या तैयारी करने के लिए गए हुए हैं। तो ये देखिए कि nishikant dubey ने शुरुआत ही की Sonia gandhi पे अटैक करके, rahul gandhi के ऊपर अटैक करके। और सबसे बड़ी चीज जो नहीं होना था और टाइमिंग, और शायद मुझे लगता है कि ये भी एक मसला रहा होगा कि rahul gandhi को आज कांग्रेस पार्टी ने बैक सीट पे बिठाया, क्योंकि nishikant dubey ने मसला उठा दिया न्यूज क्लिक के इशू को कि ये चाइनीज पैसे लेकर के आते हैं। और उन्होंने कहा कि मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ ये कह रहा हूं और जो जो बातें मैं कह रहा हूं उसके सबूत मैं बाकायदा पार्लियामेंट में उसके रख, रख सकता हूं कि किस तरीके से ये जो नेविल रॉय सिंघम, उसने पैस, ये जो चाइनीज प्रोपेगेंडा मिशनरी का एक बहुत बड़ा हिस्सा है, किस तरीके से अमेरिका में बैठ के, शंघाई में बैठ करके, बीजिंग में बैठ करके, साउथ अफ्रीका में बैठ करके वो पैसे को हिंदुस्तान भेज रहा है और उन लोगों को भेज रहा है। बाकायदा उन्होंने पत्रकारों का नाम लिया, बड़े-बड़े पत्रकारों का नाम लेकर के उन्होंने कहा कि ये लोग पैसे खाते हैं और ये चाइनीज पैसा खा करके ये हिंदुस्तान के खिलाफ, मोदी सरकार के खिलाफ एजेंडा चलाते हैं और उसको rahul gandhi प्रोटेक्ट करते हैं। ये चाइनीज कनेक्शन क्या है? और उन्होंने नाम लेकर के कहा कि ये जो सिंघम का और प्रकाश करात सीपीएम, ये भी तो INDIA का हिस्सा है, वाम मोर्चा, कि सिंघम और प्रकाश करात के बीच बाकायदा कई सारे ईमेल्स हैं जिसका उन्होंने खुलासा किया। वो उन्होंने कहा कि ये अच्छा वो किस लिए बाकायदा इन तमाम लोगों को, इन पत्रकारों को ये कहा जा रहा था कि जो कोविड के ऊपर चाइना का नाम आ रहा है उसको किसी तरीके से इसको खत्म करो, किसान आंदोलन के समर्थन में खड़े हो जाओ। ये कहां से सिग्नल्स आ रहे हैं? ये बीजिंग से आदेश आ रहा है कि किसान आंदोलन के समर्थन में खड़ा होना है। आप इस तरीके से ये सारा काम करेंगे तो ये कैसे काम चलेगा? और ये इसलिए बड़ा एम्बैरेसिंग हो गया क्योंकि कल जब ये खबर आई थी और प-, राज्यसभा के अंदर जब ये डिस्कशन चल रहा था तो उस दौरान जब न्यूज क्लिक का नाम लिया गया तो तमाम लोगों ने, कांग्रेस पार्टी के लोगों ने विरोध दर्ज कराया और ये कहा कि जो न्यूज क्लिक का नाम लिया गया है उसको रिकॉर्ड से हटा दिया जाए। अब उन्होंने पूछा कि भाई rahul gandhi को क्या दिक्कत है, ये चाइनीज दलालों का नाम आ रहा है, चाइनीज एजेंसी किसी मीडिया हाउस को पैसे दे रही है, उसका नाम लिया जा रहा है, तो कांग्रेस पार्टी को क्या प्रॉब्लम है? ये सब एक ही थाली के चट्टे बट्टे तो नहीं है। और तमाम, अब आज देखिए कि कोई आप वामपंथी पत्रकार कोई आज कुछ बोल ही नहीं रहा, ऐसा लग रहा है कि न्यूज क्लिक है ही नहीं। और सबसे बड़ी चीज कि पूरी दुनिया में इसका कोहराम मचा हुआ है कि किस तरीके से चाइनीज प्रोपेगेंडा मिशनरी वो पैसे को पंप कर रही है अलग-अलग देश में, जहां वो पॉलिटिकल पार्टीज को भी पैसे फंड कर रही है, जहां ये लोग बाकायदा मीडिया हाउसेस को भी फंड कर रहे हैं, और उसमें हिंदुस्तान का भी नाम आया है। और ED पहले ही इसको रिवील कर चुकी है कि 38 करोड़ रुपए इस न्यूज क्लिक को चीन के द्वारा भेजा गया और उसको अलग-अलग जगहों पे बंटवारा किया गया, जिसमें Sonia gandhi की सहेली भी, तीस्ता सीतलवाड़ भी उस पैसे को खा रही थी। ये तथाकथित वामपंथियों के बहुत बड़े आइडियोलॉग जो टेररिस्ट है इनफैक्ट, वो गौतम नौलखा, वो भी उससे पैसे खा। आज पार्लियामेंट में विश्वास प्रस्ताव, जो अविश्वास प्रस्ताव जो इन लोगों ने पेश किया, all out attack Congress party के ऊपर, वामपंथियों के ऊपर, और इनके पास कोई जवाब नहीं है।
अंदर भ्रष्टाचार को लेकर अटैक हो रहा था, बाहर हेमंत सोरेन को ED का समन भी चला गया।
अब देखिए, एक इंडिया का एक हिस्सा वो पार्ट है, वो हर जगह मौजूद रहते हैं, झारखंड के वो चीफ मिनिस्टर हैं, उनको ED ने समन किया है। हालांकि ये समन होना ही था, वो इसलिए क्योंकि वहां पे जमीन घोटाला हुआ है। जमीन घोटाला कई जगहों पे हुआ है, जमशेदपुर, रांची, हजारीबाग, धनबाद। और ये क्या हुआ है कि वहां पे आईएएस अधिकारियों के साथ मिलके हेमंत सोरेन के नजदीकियों ने ये जो कागज में ही हेराफेरी करके इन लोगों ने करोड़ों रुपए कमा लिए, और इसका लिंक जो है कलकत्ता से भी निकल रहा है। और इन लोगों के खिलाफ ED ने जो प्रिवेंशन ऑफ मनी लॉन्ड्रिंग का जो केस है वो इनके ऊपर लगाया है। 14 तारीख को इनसे पूछताछ होगी और ऐसा लग रहा है कि ये भी इसमें नपने वाले हैं। तो आप देखिए कि कहाँ चुपचाप पार्लियामेंट के कामकाज को करने देते तो इतनी बेइज्जती नहीं होती, बवाल नहीं होता। ये न्यूज़ क्लिक को लेकर के कांग्रेस पार्टी को एम्बेरसमेंट है, क्योंकि ये सब दलाल पत्रकार ये कांग्रेस पार्टी के लिए झंडा उठाते रहते हैं।
इनको बड़ा बहुत ही परेशानी है हिंदू शब्द से, हिंदुत्व से, बीजेपी से, मोदी से, योगी से। तो ये आप करना चाहते हैं आप करें, कोई उसमें इशू नहीं है। मैं बार बार कहता हूं कि कोई भी है अपनी आइडियोलॉजी को लेकर के चलना चाहता है, वो बीजेपी का विरोध करना चाहता है, हिंदुत्व का विरोध करना चाहता है, वो करे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन आप चीन से पैसे खा करके करोगे, पाकिस्तान से पैसे खा करके करोगे, ये बर्दाश्त के बाहर है। और बाकायदा बीजेपी तो कह ही रही है, राज्यसभा में भी बवाल मचा है आज, और ये कह रही है कि इसके ऊपर जांच होनी चाहिए और इस तरह के पत्रकारों को जेल भेजना चाहिए।
धन्यवाद अपडेट के लिए। तो राज्यसभा में भी न्यूज क्लिक का मुद्दा उठा, लेकिन अभी सभी की नजर लोकसभा पर टिकी हुई है क्योंकि अविश्वास प्रस्ताव को लेकर चर्चा चल रही है, जमकर बहस भी जारी है, लेकिन विपक्ष अविश्वास प्रस्ताव लाकर खुद ही अपने जाल में फंस चुका है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.